हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके चैनल पे। तो चलो देखते हैं हम लोग bank nifty को वीकली टाइम फ्रेम में, वन डे टाइम फ्रेम में हम लोग कैसे प्लान कर सकते हैं। अगर हम लोग bank nifty को आ, देखेंगे तो ये देखो bank nifty ने कहीं ना कहीं यहाँ से ऑलमोस्ट थाउजेंड पॉइंट की यहाँ पे रिजेक्शन कैंडल बनी है ना। थाउजेंड पॉइंट का नीचे से यहाँ bank nifty ने रिजेक्शन लिया और ये रिजेक्शन लेके इसने क्लोजिंग कहाँ पे दिया है, क्लोजिंग इसने दिया है जहाँ पे बायर्स ने यही इसी जोन से मार्केट ने ग्रीन कैंडल बना के मार्केट ऊपर हो गया था, है ना। तो अब ये कहीं ना कहीं इसी जोन के पास क्लोजिंग दे रहा है। तो अगर बायर्स को मार्केट को ऊपर लेके जाना पड़ेगा, लेके जाना है फास्टली, तो ये इस जोन के ऊपर आने वाले वीक में मार्केट को कहीं ना कहीं यहाँ पे क्लोजिंग करना पड़ेगा। देन हम लोग यहाँ ये जो ऊपर से ट्रेंड लाइन आ रही है, इस ट्रेंड लाइन के बारे में नेक्स्ट वीक में हम लोग सोचेंगे। तो अभी के लिए क्या है, अभी के लिए वीकली टाइम फ्रेम में मार्केट को, बायर्स को फास्टली फोर्टी थाउजेंड के ऊपर जितना फास्ट होके उतना क्लोजिंग करना पड़ेगा। नहीं तो अब ये अगर नेक्स्ट वीक में इसके नीचे कैंडल आ गई तो फिर ये बार बार ऐसे रिजेक्शन वगैरह बनाने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में ग्लोबली कहीं ना कहीं प्रेशर है, सेलिंग प्रेशर है। तो सेलर इसका एडवांटेज उठाएंगे और ये जो सपोर्ट ब्रेक करने के बाद फिर हम लोग थर्टी एट थाउजेंड वगैरह तक के लेवल्स आराम से नेक्स्ट वीक देख सकते हैं। तो नेक्स्ट वीक में bank nifty के इसके ऊपर क्लोजिंग एनी हाउ करना ही पड़ेगा। तो वीकली टाइम फ्रेम में स्ट्रैडल स्ट्रैंगल जो बनाते हैं तो ये लेवल आप इसको ट्रैक कर सकते हो। अब हम लोग आते हैं वन डे टाइम फ्रेम में। अगर वन डे टाइम फ्रेम में मुझे क्या दिख रहा है, ये देखो वन डे टाइम फ्रेम में यही बाइंग जोन था जहाँ से मार्केट ऊपर चला गया था। अगेन इसी जोन पे आके मार्केट ऊपर चला गया। अब क्या हो रहा है, मार्केट ने कहीं ना कहीं अब इस जोन को तोड़ दिया। अब ये काइंड ऑफ रिटेस्ट कर रहा है यहाँ पे, अगर आप देखो, ये देखो, तो या ये रिटेस्ट है या फिर ये रिवर्सल है। आने वाले एक से दो दिन में वेडनेसडे वगैरह तक हमें पता चल जाएगा कि क्या मार्केट इसके ऊपर क्लोजिंग कर रहा है या फिर ये ब्रेकडाउन रिटेस्ट ब्रेकडाउन कर रहा है। ओके, तो यही जोन है, इसी जोन के ऊपर हम लोग एग्रेसिव बाइंग देखकर प्लान करेंगे, जो कि है thirty eight, thirty nine thousand eight sixty से लेके फोर्टी थाउजेंड, ये जो पूरा का पूरा जोन है ना, इसके ऊपर हम लोग एग्रेसिव बाइंग का सोचेंगे। तब तक हम लोग वेट करेंगे कि किस डायरेक्शन में निकल रहा है, क्या ये ब्रेकडाउन फेल्योर है, रिवर्सल हो रहा है, या फिर ये ब्रेकडाउन रिटेस्ट और फिर ये कंटिन्यू कर रहा है। तो जैसे ये थर्टी नाइन थाउजेंड के नीचे निकल जाएगा, देन हम हम लोग यहाँ पे फिक्स हो जाएगा कि ऐसे ब्रेकडाउन रिटेस्ट और ये कंटिन्यू कर रहा है। ओके, तो हमारा जो सेलिंग जो होगा वन डे टाइम फ्रेम में जो जो स्विंग ट्रेड्स वगैरह करते हैं, तो आपके लिए थर्टी नाइन थाउजेंड लेवल बहुत ज़्यादा मैटर करेगी। एक भी कैंडल ने वन डे टाइम फ्रेम में थर्टी नाइन थाउजेंड के नीचे क्लोजिंग कर दिया तो फर्स्ट टारगेट आराम से थर्टी एट थाउजेंड।
या फिर thirty eight thirty seven thousand nine eighty तक के ये टारगेट्स रहेंगे। ओके, तो अब हम लोग आते हैं फिफ्टीन मिनट्स में। फिफ्टीन मिनट्स में हमें क्या दिख रहा है, ये देखो फिफ्टीन मिनट्स में हमें यही जोन दिख रहा है जहाँ यहाँ से मार्केट ने टाइम स्पेंड कर दिया, शार्पली फॉल हो गया, गैप अप ओपन हो गया, again fall, gap up open हो गया, अगेन फॉल। बट अब इसने क्या प्रीवियस स्विंग के ऊपर क्लोजिंग कर दिया है, जो कि मार्केट ने लास्ट टाइम एक भी टाइम फ्रेम में पंद्रह मिनट में अपने प्रीवियस ओ सॉरी अपने ओपनिंग के ऊपर जो था क्लोजिंग नहीं कर पा रहा था मार्केट, इसका जो क्लोजिंग था वो नीचे ही था। अब मार्केट ने कहीं ना कहीं इसके ऊपर क्लोजिंग कर दिया है एकदम स्ट्रांगली। तो अगर मार्केट कल गैप अप ओपन होता है, और एक चीज़ याद रखना, इंडियन stock market में जितना मुझे नॉलेज है, मार्केट में दो से तीन बार जिस पैटर्न को फॉलो कर दिया देन चांसेस बहुत ज़्यादा होते कि अब ये उस पैटर्न को फॉलो नहीं करेगा। तो ये gap gap up down, gap up down. अगर मंडे को अगर मार्केट ने गैप अप ओपन हो गया तो फिर हम लोग thirty nine thousand eight fifty eight sixty के ऊपर जैसे ये क्लोजिंग कर देगा इस स्विंग के ऊपर, देन हमारा फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो रहेगा फोर्टी थाउजेंड, सेकंड टारगेट जो रहेगा हमारा फोर्टी थाउजेंड थ्री थर्टी तक के टारगेट्स हम लोग आने वाले टाइम में देखते। अगर ये गैप अप ओपन हो गया, अगर ये फ्लैट ओपन हो गया तो अगर ये यहाँ पे कहीं पे भी फ्लैट ओपन हो गया, जैसे ही ये इस जोन के ऊपर निकल जाएगा थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स एटी जो इसका क्लोजिंग था, जैसे ही इसके ऊपर निकल जाएगा, हम लोग फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो रहेगा thirty nine thousand eight sixty. ये टारगेट्स के हम लोग बाइंग का प्लान करेंगे। अब जैसे इसने इस जोन को निकाल दिया। सेलिंग हम लोग कब करेंगे? सेलिंग मैं प्लान करूंगा थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे अगर पंद्रह मिनट की कैंडल मार्केट ने क्लोज कर दी, देन हम लोग तभी सेलिंग का यहाँ पे प्लान करेंगे। अगर ये ये जो है ना, ये देखो यहाँ से थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसके नीचे अगर मार्केट ने पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज कर दी, देन हम लोग यहाँ पे सेलिंग का प्लान करेंगे। अगर यस मंडे को अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया, मतलब जिस तरह अभी एस जी एक्स निफ्टी अभी दिख रहा है कि मार्केट मंडे को हो सकता है कि गैप डाउन ओपन हो गया, तो अगर ये गैप डाउन ओपन हो गया तो हम लोग वेट करेंगे कि शार्पली यहाँ से रिकवर होके अगर यहाँ पे कहीं तो भी इस तरह यहाँ पे अगर इसने गैप डाउन ओपन हो गया और एक 500 या फिर ये जो थ्री नाइन्टी, थ्री नाइन्टी, थ्री फोर्टी तक के जो लेवल से अगर यहाँ पे कहीं से भी इसने सपोर्ट ले लिया तो फिर आ, हम लोग अगेन थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स एट्टी तक के टारगेट्स के लिए बाइंग देखेंगे। एग्रेसिव सेलिंग मैं कब करूंगा? एग्रेसिव सेलिंग मैं तभी करूंगा जब मार्केट जो है ना ये पंद्रह मिनट में ये ट्रेंड लाइन जो अगर इसने ब्रेक कर दिया, अगर इसने ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया, देन हम लोग इसमें एग्रेसिव सॉरी बाइंग नहीं, extremely sorry selling, aggressive selling हम लोग इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन के बाद ही करेंगे, नहीं तो वेट करेंगे। मार्केट को कहीं ना कहीं निकलने दो, क्योंकि ये जिस तरह gap up down gap down ये जो अभी कंफ्यूज कर रहा है ना, अननेसेसरी हम लोग ट्रेड्स नहीं करेंगे मार्केट को कहीं तो भी, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जाने वाला है। क्योंकि वन डे टाइम फ्रेम में जैसे मैंने बोला कि ये गैप।
ब्रेकडाउन रिटेस्ट कंटिन्यू करता है या फिर ये रिवर्सल लेके ऊपर चला जाता है। तो ये जो पूरा जोन है हम लोग वेट करेंगे, क्योंकि इसके नीचे मार्केट अब नहीं रुकेगा। अब हम लोग आराम से 700-800 तक के टारगेट डाउन साइड देख सकते हैं, क्योंकि ये बायर्स को लेके जाना है तो ये कहीं ना कहीं इसको होल्ड कर रहे हैं ना। जिस तरह इसने नीचे से रिजेक्शन कैंडल, ये जो ये रिजेक्शन, ये यही से इसने रिजेक्शन लेके यहाँ पे क्लोजिंग कर दिया है, तो इसको शार्पली ऊपर निकल जाना पड़ेगा, नहीं तो सेलिंग प्रेशर तो मार्केट में हुई। तो ये लेवल्स रहेंगे मंडे के लिए, हम लोग इस तरह हम प्लान करेंगे। ओके, सो अब हम लोग आते हैं निफ्टी में। निफ्टी में अब अगर हम लोग वीकली देखेंगे तो ये देख लीजिए, same to same Nifty weekly में नीचे से इसने रिजेक्शन लिया। कहाँ से रिजेक्शन लिया है? जहाँ से इसने लास्ट टाइम तीन बार वीकली टाइम फ्रेम में यही लेवल से इसने रिजेक्शन लिया था और ये उड़ गई थी ऊपर। अगेन निफ्टी इसी जोन के ऊपर, इसी जोन के पास रिजेक्शन ले रहे हैं। ये देखो, यही इसका बाइंग जोन था जहाँ पे ये रिजेक्शन ले रहा है। तो ये जो जोन है हम लोग वेट करेंगे क्या मार्केट इस जोन के नीचे निकल आता है या फिर निफ्टी 17,240 250 के ऊपर निकल जाती है, सो दैट हम लोग यहाँ पे एक एग्रेसिव बाइंग का सोचेंगे। और निफ्टी में भी ऊपर से ट्रेंड लाइन आएगी, फर्स्ट टारगेट जो रहेगा ये ट्रेंड लाइन का रहेगा, ये देखो ये वाला। Okay, so weekly time frame में ये देखो प्लेन हम लोग वेट करेंगे क्या ये इसी तरह रिजेक्शन कैंडल लेके रिवर्स चला जाता है या फिर ये आने वाले वीक में अगर निफ्टी ने एक भी वीक की कैंडल इसके नीचे क्लोजिंग कर दी, देन ये ब्रेक ब्रेकडाउन शार्पली ब्रेकडाउन करके निफ्टी निकल जाएगी। इसका आने वाला टारगेट जो रहेगा वो रहेगा 16,200। तो वीकली टाइम फ्रेम में निफ्टी क्लोजिंग कहाँ करती है ये बहुत ज़्यादा मैटर करेगी, क्योंकि निफ्टी कहीं ना कहीं हमें वीक दिख रही थी। अब हम लोग आते हैं वन डे टाइम फ्रेम में। ये देखो क्लियर कट यही जोन था जहाँ से इसका बाइंग हो गया था, तो निफ्टी ने क्लोजिंग भी यहीं पे दे दिए। अब हमारा प्लान क्या रहेगा? हमारा प्लान यही रहेगा, अगर मंडे को मार्केट ने गैप अप ओपन हो गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं, गैप डाउन ओपन हो गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं। ये देखो निफ्टी जो है वो वन डे टाइम फ्रेम में भी इसने one two three four five six seven eight eight red candle से, तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि निफ्टी में यहाँ पे कहीं ना कहीं एक से दो ग्रीन कैंडल बनेगी ही। तो ये जो एक से दो ग्रीन ग्रीन कैंडल बनेगी, मैं एग्रेसिव कब बाइंग करूंगा? मैं एग्रेसिव बाइंग तभी करूंगा जब मार्केट यहाँ से ब्रेकडाउन इस तरह ये जो रिटेस्ट करा है, ये रिटेस्ट करने के बाद कितना रिटेस्ट करता है, यहाँ पे कितनी ग्रीन कैंडल ये क्लोज करता है, हम लोग वेट करेंगे। ध्यान से सुनना ये कंसेप्ट, क्योंकि ये ग्रीन कैंडल के बाद मार्केट डिसाइड करेगा यहाँ पे कहीं तो भी इसने ग्रीन कैंडल करने के बाद क्या इसको ये ब्रेकआउट करके निकल जाता है या फिर ये प्राइस एक्शन के साथ ग्रीन कैंडल बन के उसका स्विंग को निकाल देता है। तो निफ्टी को हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे। मेरे ख्याल से निफ्टी को अभी हम लोग वेट करते हैं कि क्या निफ्टी कितना यहाँ से रिवर्सल का प्लान करती है। अगर ये 17,200 220 इस जोन के ऊपर निफ्टी ने क्लोजिंग कर दिया, देन यस, देन हम लोग निफ्टी में आने वाले टाइम में 17,400 तक के टारगेट्स देख सकते हैं। बट अगर निफ्टी अगेन 17,000।
के नीचे क्लोजिंग करना स्टार्ट कर दिया वन डे टाइम फ्रेम में, देन फिर ये शार्पली नीचे आ जाएगी। जैसे मैंने बोला था कि सिक्सटीन थाउजेंड तक के अब यहाँ पे हमें टारगेट दिख रहे। अब हम लोग आते हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में, फिफ्टीन मिनट्स में अगर हम लोग आएंगे तो ये देखो, यही इसका बाइंग जोन है, यही इसका बाइंग जोन है। अगर मंडे को मार्केट गैप अप ओपन हो गया, जैसे ये सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड लेवल निकाल देगा, हम लोग यहाँ पे बाइंग का प्लान करेंगे इस ब्रेकआउट पे। ओके, सो जैसे ही मंडे को मार्केट सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड तक के लेवल्स इसने निकाल दिए, तब हम लोग बाइंग का देखेंगे। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, वेट करेंगे। जैसे ही मार्केट ने सेवनटीन थाउजेंड फोर्टी इस जोन के नीचे निकल गया, देन हम लोग सेवनटीन थाउजेंड टारगेट्स के लिए अगेन सेलिंग का प्लान करेंगे। और अगर निफ्टी ने मंडे को सेवनटीन थाउजेंड नाइन सिक्सटी लेवल निकाल दी, तो फिर ये आराम से सेवनटीन थाउजेंड एट सिक्सटी टारगेट्स के लिए हंड्रेड पॉइंट्स नीचे आ जाएगी निफ्टी। तो अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, सिंपल है, सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर ही ब्रेकडाउन पे प्लान करेंगे। मार्केट अगर मंडे को गैप डाउन ओपन हो गया, जिस तरह अगेन ग्लोबल मार्केट हमें बता रहा है कि ये गैप डाउन ओपन हो जाएगा, ये अगर गैप डाउन ओपन हो गया तो हम लोग वेट करेंगे, क्या मार्केट इस जोन पे बाइंग का हम लोग प्लान कर सकते हैं, क्या यहाँ पे बाइंग की कोई पोजीशन बनेगी। अगर ये गैप डाउन ओपन होने के बाद एट सिक्सटी, सॉरी नाइन सिक्सटी लेवल निकाल दी, देन ये कंटिन्यू नीचे आना स्टार्ट कर देगा। फर्स्ट टारगेट जो रहेगा वो रहेगा sixteen thousand eight seventy five, eight sixty. Okay, तो ये पंद्रह मिनट वन डे और वीकली टाइम फ्रेम में मैं अभी आपको ओवरऑल बता देता हूँ कि मार्केट का क्या है। देखो ये लेवल्स वगैरह ये तो चल चलते रहेंगे। बायर्स को यहाँ पे, सेलर को मैं हमेशा बोलता हूँ, सेलर को यहाँ पे टेंशन ही नहीं है, बायर्स को इसको फास्टली ऊपर लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि सेलर के साथ ग्लोबल सेंटिमेंट है, सेलर के साथ सब है, न्यूज है, सब कुछ है। बायर को अब यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के निफ्टी को, bank nifty को फोर्टी थाउजेंड के ऊपर क्लोजिंग और निफ्टी को seventeen thousand two forty two fifty के ऊपर क्लोजिंग करना पड़ेगा, सो दैट ये, ये जो पूरा का पूरा जोन है ना, ये निफ्टी निकाल देगी। ओके, तो आ, देखेंगे हम लोग, मेरे ख्याल से मंडे और ट्यूसडे तक तो हमें पता चल जाएगा कि मार्केट का ब्रेकडाउन और पुल बैक के साथ जा रहा है या फिर ये रिवर्सल हो रहा है। ओके, सो वीडियो आपको पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर देना और नीचे आपका एक प्यारा सा कमेंट कर देगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट आती है तो। तो चलो मिलते हैं हम लोग मंडे को लाइव मार्केट में। Thank you so much.